राधे कृष्णा, सबसे पहले तो आप सबको एडवांस में ही हैप्पी रक्षाबंधन। आज की वीडियो में हम जो रिचुअल करने वाले हैं, जो रिचुअल सीखने वाले हैं, प्लीज़ उसे आप लोग किसी और नज़रिए से मतलब बहुत से लोग होते हैं, अगर किसी और धर्म के बारे में उनसे कोई भी रिचुअल, कोई भी manifestation टेक्निक उनसे शेयर करो तो वो मतलब सोचने लगते हैं कि हम हिंदू धर्म बिलोंग करते हैं तो हम किसी और धर्म के रिचुअल क्यों करें। लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे कि हम लोग यहाँ, हम लोग नॉर्मली हमसे कोई बोलता है कि आप ना उस दरगाह पे चले जाओ, वहाँ पर चादर चढ़ाने से आपका ये काम हो जाता है, तो क्या हम हिंदू वहाँ पर नहीं जाते हैं? बहुत सारे हिंदू हैं जो दरगाहों में जाते हैं, जो चर्च में जाते हैं। आपको यहाँ पर कहीं जाने के लिए नहीं कहा जा रहा है, सिर्फ घर में बैठकर आपको एक सिंपली रिचुअल करने के लिए कहा जा रहा है। ये सारी बातें यहीं पर छोड़ते हैं और आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आज के वीडियो में हम master Marlin के मैजिक के बारे में बात करने वाले हैं। एक master Marlin का वो एक मैजिशियन थे, तो उनका मैजिक हम आज मतलब इससे रिलेटेड रिचुअल करने वाले हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली सा आपको master Marlin को एक लेटर लिखना है। अब वो लेटर हम master Marlin को कैसे लिखेंगे ये हम इस वीडियो में जानेंगे। master Marlin एक बहुत बड़े मैजिशियन थे। आप लोगों ने हैरी पॉटर मूवी वगैरह में देखा होगा, उसमें शो किया गया है। तो अब हम अपनी विशेष को कंप्लीट करने के लिए, अपनी manifestation के लिए master Marlin की हेल्प कैसे लेते हैं ये हम इस वीडियो में जानेंगे। आप लोगों को सबसे पहले आप जिस जहाँ पर बैठ करके ये रिचुअल आप करोगे वो जगह पहली बात तो शांत होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए, और वहाँ पर ना आप इंसेंस वगैरह लगा के, इत्र लगा के, परफ्यूम वगैरह लगा के उसको मतलब बहुत अच्छे से स्मेल आनी चाहिए, सुगंधित स्थान होना चाहिए शुद्ध हिंदी में। तो अब आपको क्या करना है कि आपको थ्री बार आपको master Marlin को कॉल करना है। Dear master Merlin please come with me, dear master Merlin please come with me, dear master Merlin please come with me. अब आपको क्या करना है, अपने माइंड में अपनी विश के बारे में सोचना है और मैं साइड में साइड में उनकी एक प्रेयर पिंच कर रही हूँ। आपको वो प्रेयर बोलनी है, कितनी टाइम्स बोलनी है, फाइव टाइम्स आपको इस प्रेयर को बोलना है। ओके, इस प्रेयर को बोलने के बाद आपको master Marlin का ध्यान करना है और अब आपको एक पेन और पेपर में अपनी प्रॉब्लम लिखनी है। डियर master Marlin, बस अब आपको इसके नीचे अपनी प्रेयर लिखनी है, सॉरी अपनी प्रॉब्लम लिखनी है। ओके, प्रॉब्लम लिखने के बाद आप उस पेपर को फोल्ड कर दोगे। फोल्ड करने के बाद एक बार अपने मन में master Marlin से आपने जो कुछ पेपर में लिखा है वो आप बोलोगे। इसके बाद आपको फिर से thank you master Merlin, thank you master Merlin, thank you master Merlin बोलना है। इसके बाद आपको उस पेज को कहीं भी रख देना है। बस आपको सिंपली इतना ही करना है। अब आपको क्या करना है कि डेली आपको क्या करना है, ट्वेंटी वन डेज तक डेली आपको दिन के किसी भी वक्त उस पेपर को निकालना है, master Marlin को थ्री टाइम्स कॉल करना है और अपनी प्रॉब्लम बोल के बतानी है और उनसे प्रेयर करनी है कि आप जल्द से जल्द मेरी इस विश को, मेरी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दो, मेरी इस विश को पूरा कर दो। ओके, सिंपली बस आपको इतना ही करना है। आपको किसी चर्च में नहीं जाना है, कुछ चढ़ाना नहीं है, कुछ करना नहीं है। ये तो आप कर सकते हो ना। एक बार ट्राई करके देखिए। मैं जो टेक्निक्स बताती हूँ एक बार आप उसे प्लीज किया कीजिए, फिर आप देखिए आपको कैसे फर्क नजर नहीं आता है। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।